नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं स्वाति पांडे आपके साथ। इस वक्त की बड़ी खबर Manish Kashyap से जुड़ी सामने आ रही है। बता दें कि Manish Kashyap मामले में अब अगली सुनवाई 8 मई को होनी है। दरअसल Supreme Court ने तमिलनाडु सरकार से जवाब तलब किया था कि आखिर उनके ऊपर एनएसए क्यों लगाया गया और अब जो है तमिलनाडु सरकार ने Supreme Court से और समय मांगा है और जिसके बाद अब अगली सुनवाई जो है वो Manish Kashyap के मामले में 8 मई को होनी है। आज यानी 28 अप्रैल को सुनवाई होनी थी। अब तमिलनाडु सरकार ने और समय मांग लिया है, जिसके बाद जो अगली सुनवाई है वो 8 मई को होनी है। बता दें कि यूट्यूबर Manish Kashyap का मामला एक बार फिर टल गया है। इस मामले में आज Supreme Court में सुनवाई हुई, लेकिन Manish Kashyap को कोई राहत नहीं मिली। Supreme Court ने तमिलनाडु सरकार से पूछा था कि Manish Kashyap पर एनएसए क्यों लगाया गया है। तमिलनाडु सरकार ने कोर्ट से जवाब देने के लिए और समय मांगा है। अब इस मामले में 8 मई को सुनवाई होनी है। बता दें कि Manish Kashyap के वकील एपी सिंह ने जमानत एनएसए हटाने की मांग के साथ सभी केस एक जगह क्लब करने की मांग की है। दरअसल पिछली सुनवाई के दौरान Supreme Court ने तमिलनाडु सरकार को नोटिस जारी किया था। कोर्ट ने पूछा था कि मनीष पर एनएसए क्यों लगाया गया है। दरअसल bihar और तमिलनाडु में Manish Kashyap के खिलाफ दर्ज सभी केस को क्लब किए जाने की मांग को लेकर एक अपील Supreme Court में दायर की गई थी, क्योंकि सारे केस के पीछे की वजह तमिलनाडु में बिहारियों की पिटाई का फर्जी वीडियो वायरल किए जाने का मामला है। वकील एपी सिंह की तरफ से एक याचिका Manish Kashyap के पक्ष में 5 अप्रैल को ही Supreme Court में दायर की गई थी। इसी याचिका के जरिए जल्द सुनवाई करते हुए Manish Kashyap के ऊपर दर्ज सारे केस को एक जगह पर किए जाने की मांग की गई थी। बताते चले कि इस याचिका पर 10 अप्रैल को ही Supreme Court के डबल बेंच के तरफ से सुनवाई की जानी थी, मगर किसी कारण से सुनवाई हो नहीं सकी। इसके बाद सुनवाई 19 अप्रैल को हुई थी। उस दिन Supreme Court की तरफ से इस मामले में bihar और तमिलनाडु की सरकार को नोटिस जारी कर जवाब देने को कहा गया था। Bihar में आर्थिक अपराध इकाई ने मनीष पर कुल 4 केस दर्ज किए हैं। इनमें 3 केस तमिलनाडु प्रकरण में फर्जी वीडियो को वायरल करने से जुड़ा है, जबकि बताया कि इस मामले में तमिलनाडु पुलिस ने कुल 13 केस दर्ज कर रखा है। इनमें 6 केस में Manish Kashyap नामजद हैं। तो देखिए, आज जो है सुनवाई होनी थी Supreme Court में Manish Kashyap के मामले में और ये सुनवाई अब टल गई है। 8 मई को अगली सुनवाई होनी है। दरअसल Manish Kashyap की तरफ से ये याचिका दायर करवाया गया था Supreme Court में कि जितने भी उनके, जहां भी उनके केस दर्ज है और जितने भी केस दर्ज हैं सारे केस को क्लब कर एक जगह कर दिया जाए। और इतना ही नहीं, Supreme Court ने तमिलनाडु सरकार से सवाल पूछा था कि Manish Kashyap के ऊपर एनएसए क्यों लगाया, जिसके बाद तमिलनाडु सरकार ने Supreme Court से और मोहलत मांगी और जिसके बाद अब जो है जो अगली सुनवाई है वो 8 मई को होनी है। फिलहाल तो इस खबर में बस इतना ही और भी वीडियोस और अपडेट्स के लिए आप देखते रहे News4Nation।